नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। 8 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी देश के प्रधानमंत्री बीपी सिंह और गृह मंत्री मुफ्ती मोहम्मद सईद थे। अचानक खबर मिली कि मुफ्ती मोहम्मद सईद की छोटी बेटी रुबिया सईद का अपहरण हो गया है। पूरा देश हिल गया था। मशीनरी एक्टिव हुई और रुबिया सईद को किसी तरीके से छुड़ा लिया गया था, लेकिन बदले में खूंखार आतंकियों को छोड़ना पड़ा था। जानते हैं ये अपहरण किसने किया था? जी हाँ, JKLF का नेता Yasin Malik ने ये अपहरण किया था। इसका खुलासा खुद रुबिया सईद ने कोर्ट में कल पेश होकर के किया और पहचान भी लिया। उसने Yasin Malik समेत चार की पहचान कर ली कि इन्होंने ही अपहरण किया था। रुबिया ने कोर्ट में पेशी के दौरान चारों की पहचान की, जिसमें Yasin Malik भी शामिल है और अब इस मामले की सुनवाई 23 अगस्त को होगी। इसकी जानकारी खुद जो है वकील ने दी है कि अब इस मामले में 23 अगस्त को सुनवाई होनी है। टेरर फंडिंग केस में उम्र कैद की सजा काट रहा Yasin Malik वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोर्ट में पेश हुआ था। इस दौरान मलिक ने अदालत से अनुरोध किया था कि वो गवाहों से खुद जिरह करना चाहता है। यासीन का कहना है कि अगर कोर्ट उसके अनुरोध को स्वीकार नहीं करता है तो वह भूख हड़ताल पर बैठ जाएगा। बता दें कि Yasin Malik पर टेरर फंडिंग, रुबिया मलिक के अपहरण और चार एयरफोर्स के जवानों की हत्या समेत कई केस चल रहे हैं और इस समय वो जेल में है। स्पेशल सीबीआई कोर्ट में इस मामले की सुनवाई चल रही है और यह पहली बार हुई है कि रुबिया सईद कोर्ट में पेश होकर के Yasin Malik की पहचान की है। रुबिया सईद के वकील अनिल सेठी के मुताबिक mahbooba mufti की बहन रुबिया सईद ने चारों की पहचान कर ली है। उन्हें अगली सुनवाई में आने के लिए कहा गया है। Yasin Malik जो अपहर्ता है वो कह रहा था कि उसे जीरा के लिए व्यक्तिगत रूप से जम्मू लाया जाए, जबकि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उसकी पेशी कराई गई। सईद इस समय तमिलनाडु में रहती है। सीबीआई की ओर से अभियोजन पक्ष के गवाह के रूप में रुबिया सईद लिस्टेड है। सीबीआई ने 1990 की शुरुआत में मामले की जांच अपने हाथ में ले ली थी। प्रतिबंधित JKLF के प्रमुख Yasin Malik इस मामले का मुख्य आरोपी है। उसे हाल ही में आतंकी फंडिंग मामले में आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई है और वो जेल में है। तत्कालीन गृह मंत्री मोहम-, मुफ्ती मोहम्मद सईद की बेटी का 8 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी का अपहरण कुछ इस तरीके से किया गया था कि दोपहर 3 बजे मुफ्ती मोहम्मद सईद की बेटी रुबिया सईद अपनी पूरी ड्यूटी करने के बाद घर के लिए निकली। वह उस वक्त एमबीबीएस पूरा करने के बाद श्रीनगर के अस्पताल में इंटर्नशिप कर रही थी। बस में सवार हुई जो लाल चौक से श्रीनगर के बाहरी इलाके नौगाम की तरफ जा रही थी।
बस में आतंकी पहले से सवार थे। जैसे ही बस चानूपुरा चौक के पास पहुंची, तीन आतंकियों ने बंदूक की नोक पर बस रुकवा दी। रुबिया सईद को नीचे उतारकर नीले रंग की मारुति कार में बिठा दिया और उन्हें लेकर के चले गए। घटना के दो घंटे बाद ही जेकेएलएफ के जावेद मीर ने एक स्थानीय अखबार को फ़ोन करके भारत के गृह मंत्री की बेटी के अपहरण की जिम्मेदारी ली थी। ये खबर आते ही कोहराम मच गया था। आतंकियों ने रुबिया को छोड़ने के बदले में सात आतंकियों की रिहाई की मांग की थी। मध्यस्थता के लिए कई चैनल खोले गए। पूरी कवायद में पाँच दिन बीत गए। आठ दिसंबर से तेरह दिसंबर तक की तारीख आ गई। तेरह दिसंबर उन्नीस सौ नवासी की सुबह दिल्ली से दो केंद्रीय मंत्री, विदेश मंत्री इंद्र कुमार गुजराल और नागरिक उड्डयन मंत्री आरिफ मोहम्मद खान श्रीनगर पहुंचे थे। साथ तत्कालीन राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एम के नारायणन भी थे। तीनों फारूक अब्दुल्ला से मिलने पहुंचे थे। जब यह अपहरण कांड हुआ था उस वक्त फारूक अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री थे। दिसंबर की दोपहर तक सरकार और अपहरणकर्ताओं के बीच में समझौता हो गया था। समझौते के तहत उसी दिन शाम पाँच बजे पाँच आतंकियों को रिहा किया गया। उसके कुछ घंटे बाद ही यानी लगभग साढ़े सात बजे रुबिया को सोनवर स्थित जस्टिस मोतीलाल भट्ट के घर सुरक्षित पहुंचाया गया। रुबिया को उसी रात विशेष विमान से दिल्ली लाया गया। एयरपोर्ट पर मुफ्ती मोहम्मद सईद और उनकी दूसरी बेटी mahbooba mufti वहां पे मौजूद थी। उन्होंने रुबिया को गले से लगाया। इस दौरान मुफ्ती मोहम्मद सईद ने कहा था कि एक पिता, पिता के रूप में मैं खुश हूँ, लेकिन एक नेता के रूप में यही कहना चाहूँगा कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। उनके चेहरे पे तनाव स्पष्ट दिखाई दे रहा था। सरकार जो है विपक्ष के निशाने पे आ गई थी, क्योंकि गृह मंत्री की बेटी को छुड़ाने के लिए आतंकियों को छोड़ना पड़ा था। और अब rubaiya sayeed ने yasin malik की पहचान कर ली कि इसी ने अपहरण किया था। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।